Guys welcome to our channel upgrade your grade. अगर आपका कोई भी एग्ज़ाम है आने वाले Time में तो इस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में मैंने सारे के सारे exam oriented question पूछे हुए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। गाइस फर्स्ट क्वेश्चन है, what is the ratio of 75 पैसे एंड रुपीज़ थ्री। क्वेश्चन में हमें बोला गया है कि 75 पैसे और रुपीज़ थ्री की रेशियो निकालनी है। गाइस क्वेश्चन को आप पहले खुद ट्राई करें, अगर आपसे नहीं निकलता है तब आप देखें कि मैं कैसे निकाल रहा हूँ क्वेश्चन को। तो गाइस क्वेश्चन में दिया क्या है कि आपको यहाँ 75 पैसे दिए हैं और यहाँ पे रुपीज़ थ्री दिए हैं। तो आपको करना क्या है कि रुपीज़ थ्री को भी पैसे में कन्वर्ट करना है रेशियो निकालने के लिए। तो आपको पता है एक रुपये में कितने पैसे होते हैं, एक रुपये में हंड्रेड पैसे होते हैं। तो तीन रुपये में कितने हो जाएंगे, तो तीन को हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका थ्री हंड्रेड आ जाएगा। थ्री की रेशियो निकल गई। अब आप मज़े से रेशियो निकाल सकते हैं। तो seventy five is to three hundred, तो ये किससे कटेंगे हम, seventy five one the seventy five, seventy five four the three hundred. तो ऑप्शन ए जो है वो आपका राइट हो जाएगा। गाइस क्वेश्चन बहुत इजी है, ब-, बस आपको अच्छे से समझने की ज़रूरत है। अगर आप अच्छे से समझ लेंगे क्वेश्चन को पढ़कर, मज़े से आप क्वेश्चन निकाल लोगे। चलिए दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन क्या है, the fourth proportional of three six and seven is. तो यहाँ हमें फोर्थ प्रोपोर्शन निकालना है थ्री सिक्स और सेवन का। तो इसके लिए एक फार्मूला लगेगा। फार्मूला क्या है, B, B into C over A. तो यहाँ पे बी क्या है, बी सिक्स है, सी क्या है, सी सेवन है और ए क्या है, ए थ्री है। तो six seven the forty two over three, तो ये किससे कट जाएंगे, थ्री वन द थ्री और थ्री फोर द, तो फ-, जो फोर्टीन है आपका वो राइट आंसर हो जाएगा। Option D is the right answer. ठीक है गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। If eighteen hundred is to be distributed between Rohit and Mayank in the ratio four is to five, then the share of Mayank is. Guys question में क्या बोला है कि एटीन हंड्रेड को डिस्ट्रीब्यूट करना है फोर इज टू फाइव की रेशियो में और हमें शेयर देखना है मयंक का। ठीक है गाइस, मैं आपको इस क्वेश्चन की एक ट्रिक बताऊंगा। अगर ऐसा क्वेश्चन आपको एग्जाम में आएगा तो वहाँ पे आप ये ट्रिक इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सिंपल ट्रिक है। तो यहाँ पे आपको शेयर निकालना किसका है, मयंक का शेयर निकालना है ना, मयंक की तो, तो मयंक की रेशियो कितनी है, मयंक की रेशियो है फाइव, तो यहाँ हम फाइव लिख देंगे upon total number of ratio. तो टोटल रेशियो क्या है दोनों की, नाइन है। तो इनको डिस्ट्रीब्यूट कहाँ से करना है, एटीन हंड्रेड से, तो मल्टीप्लाई कर देंगे एटीन हंड्रेड।
आ गया। अब आप ईजिली इनका शेयर, मयंक का शेयर निकाल सकते हो। तो क्या आ जाएगा, nine one the nine, nine to the eighteen, तो कितना आया, फाइव टू द टेन, तो हो गया थाउजेंड। तो मयंक का शेयर कितना आया, थाउजेंड आया। Option C is the right answer. Guys ये इजी ट्रिक है, आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको रोहित की रेशो पूछी होती तो आप रोहित की भी निकाल सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया, आप निकाल के देख सकते हैं, बहुत ईजी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। The average of nine number is thirty, the average of first five numbers is twenty five and that of the last three number is thirty five. What is the sixth number? Guys question में बोला क्या है कि आपको एवरेज निकालनी है नाइन नंबर और थर्टी की। तो आपको एवरेज तो दी हुई है और नंबर भी दिया हुआ है, तो आपको सम निकालना पड़ेगा। तो सम, तो आपको सम का क्या फार्मूला लगाना पड़ेगा, तो यहाँ सम आ गया, तो सम का क्या फार्मूला लगाना, नंबर इंटू एवरेज। ठीक है गाइस, तो कितना नंबर दिया हुआ है आपको, थर्टी इंटू नाइन, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा टू सेवेंटी। तो आपका नाइन नंबर और थर्टी का सम जो है वो आ गया। तो अब आपको किसका सम निकालना है, अब आपको निकालना है the average of first five number is twenty five, तो आपको इसका निकालना है फाइव इंटू ट्वेंटी फाइव का। ठीक है गाइस, तो ये फाइव इंटू ट्वेंटी फाइव, तो ये कितना हो जाएगा, five five the twenty five, two carry, और ये वन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। ठीक है, देन आपको निकालना है लास्ट थ्री नंबर का, और लास्ट थ्री नंबर का कितना हो जाएगा, three into thirty five, three into thirty five, तो थ्री फाइव द फिफ्टीन, थ्री नाइन ये हो जाएगा वन जीरो फाइव। तो आपको करना क्या है, अब आपको इन दोनों को ऐड कर देना है, इन दोनों को प्लस कर देना है। प्लस करके क्या आएगा, ये आएगा जीरो थ्री और टू, टू थर्टी आएगा। टू थर्टी आ गया इसको प्लस करने के बाद। तो आपको फिर करना क्या है, तो गैस ऐड करने में कितना सम बनेगा इनका, तो इनका बनेगा टू थर्टी। ऐड हम किस लिए कर रहे हैं, क्योंकि हमें सिक्स्थ नंबर निकालना है, तो सिक्स नंबर निकालने के लिए हमें इन दोनों को प्लस करना पड़ेगा। बस आप क्वेश्चन को देखिए और मैं जैसे निकाल रहा हूँ उसको अच्छे से समझिए। इस टाइप के क्वेश्चन को आप ऐसे ही निकालना और आपका अच्छे से मज़े से निकल जाएगा। तो अगर जैसे ही आपका टू थर्टी आ गया, आपको करना क्या है, टू सेवेंटी से इसको माइनस कर देना है। जब आप टू सेवेंटी से माइनस करोगे तो आपका जो आंसर आएगा वो आएगा फोर्टी, जो कि आपको ऑप्शन बी में देखने को मिल रहा है। तो ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
Guys question क्या है, the average of first five multiple of three is. हमें थ्री के फर्स्ट फाइव मल्टीपल की एवरेज निकालनी है। तो इसके लिए एक, एक आप फार्मूला रट लें। तो इसके लिए एक आप फार्मूला याद कर लें। फार्मूला क्या है, number bracket N plus one over two. ठीक है गाइस, तो देखिए इसको कैसे करना। नंबर में आपने लगाना है कि जो नंबर दिया होगा, आपको थ्री नंबर दिया ना, थ्री की एवरेज, थ्री के मल्टीपल की एवरेज निकालनी है तो थ्री आ जाएगा। तो आपको कितने नंबर तक की निकालनी है, फाइव तक की निकालनी है। तो five plus one divide by two. ठीक है गाइस, नेक्स्ट देखिए क्या करना है। तो आपको अब करना है क्या, थ्री फाइव प्लस वन सिक्स हो जाएगा डिवाइड बाय टू। अब ये इजीली आपका एवरेज आ जाएगा two one the two, two three the six, तो थ्री इंटू थ्री हो जाएगा नाइन। तो ऑप्शन बी जो है वो आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Man completes thirty kilometre of his journey at six kilometre per hour and the remaining fifty kilometre of journey in five hour. His average speed for whole journey is. तो हमें इसकी एवरेज स्पीड निकालनी है इसके पूरे जर्नी की। तो क्या इस क्वेश्चन को पहले आप ध्यान से पढ़िए। क्वेश्चन में बोला क्या है, क्वेश्चन में क्या बोला है गाइस, जो उसकी तीस किलोमीटर की जो जर्नी थी वो उसने सिक्स किलोमीटर पर आवर की स्पीड से कवर की है, और जो बची हुई पचास किलोमीटर की थी वो उसने पाँच आवर में कंप्लीट की है। तो जो उसकी एवरेज स्पीड रही थी पूरी जर्नी की वो कितनी थी, तो आपको ये निकालना है। तो स्पीड निकालनी है ना आपको। तो गाइस स्पीड का क्या फार्मूला होता है, स्पीड का फार्मूला होता है डिस्टेंस ओवर टाइम। ठीक है, तो आप देखिए अब क्वेश्चन में आप डिस्टेंस तो निकाल लोगे क्योंकि थर्टी प्लस फिफ्टी कर लोगे तो आपका एट्टी आ जाएगा, डिस्टेंस तो आपका आ जाएगा, प्लस आपको टाइम नहीं मिलेगा क्योंकि फर्स्ट जो जर्नी थी उसमें उसने स्पीड बताई हुई है, सेकंड जर्नी में टाइम तो बताया है, बस फर्स्ट जर्नी में उसने स्पीड बताई हुई है। तो आपको फर्स्ट जर्नी की भी, फर्स्ट जर्नी का भी टाइम निकालना पड़ेगा। तो देखिए कैसे निकालेंगे। तो टाइम का क्या फार्मूला होता है, डिस्टेंस ओवर स्पीड। ठीक है, तो कितना डिस्टेंस दिया हुआ था, थर्टी, स्पीड कितनी थी, सिक्स, तो कितना टाइम आ जाएगा, six one the six, six five the thirty, तो फाइव आपका टाइम आ जाएगा फर्स्ट जर्नी का। तो आप फर्स्ट जर्नी का टाइम और प्लस सेकंड जर्नी का टाइम प्लस कर सकते हैं और आपका टोटल टाइम आ जाएगा। तो देखिए स्पीड डिस्टेंस कितना था, डिस्टेंस था आपका फिफ्टी प्लस थर्टी एट्टी, और टाइम कितना था, पहली जर्नी का टाइम हमने निकाला वो आया फाइव, सेकंड जर्नी का कितना था फाइव, तो five plus five equal to ten. तो ये अभी आपका आ जाएगी स्पीड पूरी जर्नी की, ten one the ten, ten eight the eighty, तो कितनी है आपकी स्पीड, एट किलोमीटर पर आवर।
जो कि ऑप्शन डी में है। तो ऑप्शन डी जो है आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। A train is going at a speed of 135 kilometre per hour, its speed is. तो देखिए गाइस, आपको ट्रेन की स्पीड दी हुई है 135 kilometre per hour, kilometre per hour में दी हुई है ना, और जो आंसर है वो मीटर पर सेकंड में है। तो इस क्वेश्चन को आप कैसे निकालेंगे, तो इसको निकालेंगे हम स्पीड इक्वल टू 135 है ना, तो 135 जब भी आपको किलोमीटर से मीटर पर सेकंड में निकालना होगा तो आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा five over eighteen, five by eighteen से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो जो इसको मल्टीप्लाई करके आपका जो आंसर आएगा वो आएगा thirty seven point five metre second. ठीक है गाइस, तो जो ऑप्शन ए है वो आपका राइट हो जाएगा।
गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। हम मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।